हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? I hope करते हैं कि आप लोग एकदम अच्छे ही होंगे। जैसा कि फ्रेंड आप लोग को पता है अभी सावन का महीना बहुत नज़दीक है और यहाँ पे सुल्तानगंज घाट के पास कितना ज़्यादा भीड़ कमरिया का लगने वाला है वो आपको हम सारा कुछ दिखाएंगे और डेली आपको एक ना एक न्यू वीडियो लेके आएंगे सुल्तानगंज का। तो आप लोग हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आगे यहाँ पे प्रोग्राम के लिए स्टेज वगैरह लगाया गया है, यहाँ पंडाल लगाया गया है आदमी को देखने के लिए प्रोग्राम। अगर आदमी आते हैं यहाँ पे, अगर कमरिया आते हैं तो यहाँ पे आके आराम कर सकते हैं। जैसा कि आपको दिखाई भी दे रहा होगा जस्ट एकदम पंडाल बनाया गया है एकदम घाट के बगल में ही। यहाँ पे आपको सारा कुछ दिखाई दे रहा होगा कैसा पंडाल, पंडाल का काफ़ी अच्छा पंडाल है। यहाँ पे बारिश का एक भी बूंद पंडाल के अंदर नहीं जाता है, अगर आपको हम बताएं तो काफ़ी अच्छा पंडाल बनाया गया है। तो चलिए अभी आपको हम दिखाएं तो यहाँ पे देखिए बोतल वगैरह बेचा जाता है गंगा जल लेके जाने के लिए बाबा धाम। तो अभी हम घाट पे दिखाएंगे, ऐसे गंगा का जलस्तर थोड़ा सा बढ़ चुका है जो पहले से ज़्यादा अभी हो चुका है, जो कि आप लोगों को पता है लगातार बारिश अभी होते हुए, जो कि सावन का महीना का असर अभी हो चुका है, लेकिन इससे पहले एक भी दिन बारिश हो ही नहीं रहा था। और यहाँ पे दिखाएं तो यहाँ दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को किस तरह से यहाँ पे अभी नीचे एकदम भीड़ लगा हुआ है कमरिया का। फिलहाल अभी उतना भीड़ नहीं है ये, लेकिन जब पहला जब सुल्तानगंज में जब आपको बताएं हम तो अगले साल के बारे में तो काफ़ी ज़्यादा भीड़ था कमरिया का। तो यहाँ पे फिर अभी लगेगा भीड़ क्योंकि अभी टाइमिंग नहीं हुआ है। अभी जब आ जाएगा पहला पूजा जब आ जाएगा तो उस दिन इतना ज़्यादा भीड़ रहेगा उसका कमरिया का कि आप लोग सोच भी नहीं सकते हैं। तो उस दिन का भी आपको वीडियो दिखाएंगे कितना ज़्यादा भीड़ था। और यहाँ पे दिखाएं तो यहाँ पे आप लोग को जैसा कि दिखाई भी दे रहा होगा घाट पे कितना ज़्यादा भीड़ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा साफ सुथरा घाट है। आपको हम दिखाएं तो जैसा कि आप लोग को यहाँ पे दिखाई भी दे रहा होगा काफ़ी अच्छा घाट है। आगे बांस भी लगाया गया है जैसा कि पहले ही लगाया गया था। और यहाँ पे बांस लगाने के बाद यहाँ पे अभी पानी बढ़ चुका है, तो अभी कमर इतना पानी है, अभी कमर से ऊपर। और कमर पहले तो ठेना भर पानी था जब बांस लगाया गया था, तो उस टाइप से देखते हुए अगर अभी पानी थोड़ा सा बढ़ चुका है तो अभी कमर से थोड़ा ऊपर पानी अभी है। अगर बांस के अंदर आप लोग नहाते हैं तो आप लोग बांस के अंदर ही नहाएं, बांस के बाहर नहीं जाए नहाने। जैसा कि यहाँ पे दिखाएं तो सुल्तानगंज घाट का यहाँ पे सीन देखिए कितना अच्छा सीन है, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है आपको अगर हम चारों तरफ से घुमा के दिखाएं तो। और वही सुल्तानगंज ब्रिज है जो कि गिर गया था। और जो कि यहाँ पे अगर आपको हम दिखाएं तो यहाँ दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को संकल्प वगैरह करवाया जा रहा है बाबा के द्वारा। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे सामान वगैरह बेचा जा रहा है, जो कि हर साल यहाँ पे सामान बिकता है। और जो कि अगर इतना ज़्यादा भीड़ हो जाएगा यहाँ पे कि आप लोग सोच भी नहीं सकते, इतना ज़्यादा भीड़ हो जाएगा कि यहाँ पे चौकी वगैरह तो पहले से ही रखा जाता है, चौकी वगैरह पन्नी वगैरह रखा जाता है, जो कि बाबा वगैरह उसी पे पूजा करवाते हैं, तो इसीलिए होता है। और यहाँ पे दिखाएं तो यहाँ पे देखिए कितना ज़्यादा यहाँ पे कमरिया यहाँ पे भी पूजा करवा रहे हैं। और गंगा का जलस्तर देखिए आगे गंगा का जलस्तर भी कितना बढ़ा हुआ है। और बात करें आगे यहाँ पे सुल्तानगंज में, तो सुल्तानगंज में जैसा कि आप लोगों को साफ सफाई यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर बात करें तो रास्ता में भी साफ सफाई अच्छा देखने को मिलेगा आप लोग को।
और बात करें तो यहाँ से डेली यहाँ से लाखों कमरिया से ज़्यादा यहाँ से जाते हैं बाबा धाम। अगर बात करें यहाँ पे तो आप लोगों को सारा कुछ यहाँ पे दिखाई भी दे रहा होगा किस तरह से कमरिया यहाँ पे संकल्प वगैरह करवा के जाते हैं बाबा धाम। यहाँ से नहाने के बाद, गंगा जल लेने के बाद, गंगा जल को संकल्प करवाने के बाद सीधा जाते हैं कमरिया पैदल यात्रा बाबा धाम या गाड़ी से या बस से किसी चीज से जाते हैं। और यहाँ पे दिखाएं तो किस तरह से संकल्प वगैरह करवाया जा रहा है वो आप देख पा रहे होंगे। गंगा जल को चौकी पे रख के चारों तरफ यहाँ पे सब आदमी घूमते हुए। और यहाँ पे आपको दिखाएं तो यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा पैदल यात्रा करने के लिए चारों तरफ यहाँ पे आदमी आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इधर दिखाएं तो इधर भी आपको दिखाई ही दे रहा होगा। तो बात करें इसी तरह से यहाँ पे सुल्तानगंज में भीड़ लगता है। फिलहाल अभी उतना भीड़ नहीं है और भी भीड़ लगेगा धीरे धीरे, भीड़ का एकदम सीजन आ रहा है और काफ़ी ज़्यादा भीड़ हो जाएगा। बात करें तो इस इस बार जो है दो महीना का सावन होने वाला है, जो कि काफ़ी अच्छा बात है। इस बार दो महीने का सावन होने वाला है, काफ़ी दिन के बाद दो महीने का सावन होने वाला है। तो आप लोग आइए और जाइए यहाँ से नहाने के बाद, सुल्तानगंज से नहाने के बाद डायरेक्ट Devghar पैदल यात्रा या बस से भी आप लोग जा सकते हैं। तो यहाँ पे दिखा है, यहाँ भी संकल्प करवाया जा रहा है। नहाने के बाद सब संकल्प करवाने के संकल्प कराने करा लेते हैं, उसके बाद ही जाते हैं Devghar. तो यहाँ पे दिखाएं तो यहाँ पे चारों तरफ आप लोग देख पा रहे होंगे कैसा यहाँ का सीन है एकदम। इतना ही बड़ा घाट है यहाँ पे। अगर आप लोग चाहते हैं दूसरे घाट पे नहाने के लिए तो यहाँ पे एक दूसरा घाट भी है जो कि पूरा मिट्टी का घाट है, वहाँ पे भी जाके नहा सकते हैं। वो भी ठीक ठाक ही है, वो भी आपको एक दिन घाट दिखा ही देंगे, जो कि वो पूरा मिट्टी का घाट है एकदम। तो फ्रेंड ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। आपको Devghar का भी वीडियो मिलेगा, सुल्तानगंज का भी वीडियो मिलेगा, हर जगह का मतलब कमरिया का वीडियो मिलेगा आप लोग को। तो हमारे चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फ्रेंड आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा आप लोग। तो अभी कमरिया का भीड़ आप लोग देख ही पा रहे हैं। मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में।